ओके, हेलो चैर्टर्स, माइनेम इस रोईत एंड यूर वाचिंग रसल चैर्टर्स तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली क्योंकि इस एपिसोड में हम बात करेंगे कि WWE का जो पहले नेम WWF था वो WWE में चेंज की होगा तो काफे सारे लोग इस बारे में अलग अलग बातें बोलते हैं कि पहले ज़्यादा घुन खराब होता था पहले की फाइट अलग होती थी लेकिन इन सभी बाते को छोड़कर हम सीधा पॉइंट पर बात करेंगे कि आखिर इस बात की रियालिटी है क्या काम करती है वाइफ के लिए जीव जन्तु के लिए जो जानवर होते हैं उनके लिए तो उसके बाद उन्हें ने कर दिया कि तुम हमारे नेम का यूज नहीं कर सकती कि उससे में व्यका नेम था नाइंटिन सिक्स्टी में और जब की डिए जो कंपणी को हम जानते हैं उसका नेम पहले टाइटन स्पोर्स था जिसके बाद उन्हें अपना नेम डिएफ में चेंज कर दिया तो इस बात से वह दूसरी कंपणी खुस नहीं थी और और वहाँ पर जो ब्रैंडिंग थी वह ऐसे में उसके बाद उनका एक कोट केज चला जहां पर फिर जाकर 2003 में WWE कंपणी जीती कि वह फिलाल कुछ समय के लिए WWF के ब्रैंड के साथ ही अपने प्रोड़क्स को बेज सकती है तो फिर चास में गेम से काफी सारे चीज़ें जिने वह बना चुकी थी अगर ऐसा नहीं हो तो तो शाहिए WWE कंपणी को बहुत नुखसान उठाना पड़ता लेकिन खुशी की बात यह थी WWE कंपणी के लिए कि कि वह उस केस को जीच चुकी थी तो जब कोट का डिसेजन आ गया तो उसके बाद फाइनली WWF को अपना नेम WWE में चेंज करना ही था तो उन्हें प्रेजेंट भी काफी अच्छे तरह के से दिया उन्हें वहाँ पर एक स्लोगन बनाया गेट दा एफ आउट ताकि दर्शको इस एक मामुली सा थोड़ा सा खेस बनाकर अपने नाम को बहुत है अच्छे तरह से ट्रांस्फर्म कर दिया लेकिन काफी सारे रैस्लिंग फैंस अभी भी यह सोच चाहने की डिव्ड़ी में चेंज होने का कारण यह है कि पहले ज्यादा खुन कराबा होता था पहले की अल शायद आपको नहीं पाता और आप उसे जानना साते हैं तो सी यू गाइस इन में नेक्स वीडियो